आज बनाए जा रहे हैं यह देखिए 200 गराम चना में टर लेंगे इसको फुला लेंगे बढ़ियां से यह देखिए फुल गया है बढ़ियां से इसमें दो प्याज लेंगे दो टमाठर चार हडी मिर्च अधरकला सन सबको छोटे छोटे चोटे टुकरे में काट लेंगे यह कड़ाई कुकर चरहा देंगे गरम होने के लिए दोस्तों आप कुकर गरम हो गया है अब इसमें सरसो का तेल दो तीन चमस डाल देंगे अब सरसो का तेल गरम हो गया है इसमें एक समझ दीरा डाल देंगे एक मिर्च से डाल देंगे सुखी वाली आप दोस्तों दखिए यह चठट करी है जीरा अब इसमें लाशान और रखेंगे दो इसमें नीक काश्त रखंदें देशा तो दाल देंगे अब आप आप यह हलका तो नारा ब्राण हने देंगे पगे शाल मैं पूणोफार हम बदिने की गयरे, अप्मिझी डाल मैं जड़ो पगाॉ कर कि आल जो परसे ओंग, हमुझी जड़ा हम जालो जाते प्मिश्त लाप्सक्राइब लाप्सक्राइब कि जो बताना नहीं आदिमों कर दो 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 मारा मतर और अलचना भुना गया है अब इसमें हम जो तमाटर कातकर रखें उसको डाल देंगे बजना समीच करदें घंगे की जाओ आजे दो सोड़ी कि इसमे भड़ा दो समस्लिया है, अहल दी एक समस्लिया है, आज छोला मसला है दो समस्लिया है. इसां को डाल देंगा. आजे विश्या नमाख भाग के नमाख देंगा दाल दीजा है. अब इस तब को मिश्कर देंगे, बढ़ियां से मिलागेंगे, बढ़ियां तब भी बढ़ियां भी रोश कोंगे, अब 4-5 मुनन तर इसको फिल मिलाते रहेंगे, अब इसको चलाते रहेंगे, अब यह देखियो तो यह मुना दो आ है, अब इसमें दो विलास पाने, अब करेंगे, अब यह से मिला देंगे इसको, अब इसको बढ़ियां से यह मिक्स कर देंगे, अब ढ़क देंगे, अब इसको दीनी आज पर दो तीन चीठी लगने देंगा पक जाएगा उसमें दोस्तों दखें ये ढखन बंद करने के बाद दस मिनट तक इसको चुले पर गास चुले पर छोड़ देंगे अब दो तीन चीठी ये मारेगा कुकर कुकर में दो तीन चीठी लग गड़िया आप चुले को बंद करने के बाद दो तीन चीठी लग गड़िया करेंगे ग्रास को बंद करेंगे अब कुकर को ठंड़ होने के लिए छोड़ देंगे जब यह ठंड़ हो जाएगा तब दोस्तों देखेंगे हमारा सब्जी कैसे बना है बर्यों बना होगा दो यह दोस्तों देखेंगे हमारा कुकर ठंड़ा गया है अब इसको चलिए भोलते हैं देखेंगे हमारा सब्जी बन के तयार हो गया अब इसमें गरम मसाला एक चमल डालेंगे गरम मसाला बढ़ियां से मिला देंगे इसको अब देखेंगे हमारा सब्जी बन के तयार हो गया है अब यह कटोरी में इसको सारू कर लेंगे देखेंगे सब्जी बन के तयार हो गया है दोस्तों हमारा सब्जी अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए गां इसको आप रोटी या चावल के साथ खा सकते हैं बहुत बढ़ियां सब्जी बनी है ले प्सुering शबड चार में आप लेघड खा सकते हैं झाप बना रोटी यारे प्सक्राइब कर देखे